हेलो गुड इवनिंग गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Career Nirmaan में। दोस्तों आज हम DSSSB से रिलेटेड कुछ डाउट्स क्लियर करेंगे। तो जो बच्चों की कॉमन क्वेरीज रहती हैं वो मैंने उठा ली हैं और उन्हें आज मैं सॉल्व करूंगा, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। सबसे पहला डाउट आता है ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री या फिर प्रोविजनल। अगर आपके पास डिग्री है तो डिग्री अपलोड कर दें ई डोजियर में, डिग्री नहीं है तो प्रोविजनल सर्टिफिकेट इशू करवा लीजिए अपने कॉलेज से, वो अपलोड कर लीजिए। अगर दोनों ही नहीं है, प्रोविजनल भी नहीं बन पा रहा है, तो एक एप्लीकेशन अपलोड कर देना कि जैसे ही मेरी डिग्री या प्रोविजनल इशू हो जाएगा मैं सबमिट करा दूंगा। आपको टाइम मिल जाएगा थोड़ा, DSSSB दोबारा से अपलोड करने के लिए बोल देगी आपको। उसके बाद में मार्कशीट का इशू आता है कि हमारे पास सेमेस्टर वाली है, किसी के पास ईयरली वाली है, या किसी के पास तीनों ईयर की एक साथ मार्कशीट आती है, जैसे डी यू में आती है। तो आपके पास जैसी भी है वैसी ही अपलोड करें। सेमेस्टर वाली है तो सेमेस्टर वाइज अपलोड करें, ईयर वाली है ईयर वाइज अपलोड करें। अगर कंसोलिडेटेड है तीनों ईयर्स की एक साथ तो उसे अपलोड कर दें, लेकिन रिमार्क्स में मेंशन ज़रूर कर दें कि ये ईयरली है, सेमेस्टर है या कंसोलिडेटेड है। तीसरी चीज़ आती है affiliation certificate of B Ed या फिर डी एल एड। ये कब सबमिट करना है आपको ई डोजियर में? ये तब सबमिट करना है जब आपका कॉलेज प्राइवेट हो। गवर्नमेंट कॉलेज को बिल्कुल नहीं करना है, प्राइवेट चाहे कहीं का भी हो उसे करना पड़ेगा। ये ये कहाँ से डाउनलोड करें? या तो आप ऑनलाइन एन सी टी ई की वेबसाइट पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे पड़ा होगा, या फिर अपने कॉलेज वालों से ले लीजिए, या फिर कॉलेज वालों से उनके लेटर हेड पे लिखवा लीजिए कि इस ईयर के दौरान ये कोर्स था और हमारा एफिलिएशन नंबर ये था और ये स्टूडेंट नेमली दिस यहाँ पे पढ़ा हुआ है। ठीक है, एक और चीज़, यहाँ तो आप ई डोजियर में अपलोड कर देंगे, DSSSB मान भी लेगा इसे, लेकिन जब आप DOCUMENT VERIFICATION के लिए जाएंगे तो आपको O T P R M S site पे जाके जो सर्टिफिकेट निकलता है एन सी टी ई वाला, वो आपको चाहिए होगा, तो वो भी आप निकलवा लेना। O T P R M S करके एक वेबसाइट है, वहाँ पे जाएंगे, रजिस्टर करेंगे, अपनी डिटेल्स फिल करेंगे और आपका 10 से 15 दिन के अंदर वो सर्टिफिकेट निकल जाएगा। वही होता है affiliation certificate. एक और क्वेश्चन क्या आता है कि ई डोजियर में कोई डेफिशिएंसी है तो क्या DSSSB दोबारा मौका देती है? हाँ बिल्कुल देती है, आपको एक मौका तो ज़रूर देगी आपको डेफिशिएंसी क्लियर करने के लिए, लेकिन कोशिश करो डेफिशिएंसी का मौका ही मत दो, सारे डॉक्यूमेंट्स आपने तैयार रखो, जैसे ही आपका ई डोजियर खुले आप उसे भर दो। ठीक है, अब आई कट ऑफ डेट वाली बात। कुछ बच्चों के मन में डाउट्स हैं कि कट ऑफ डेट कौन सी मानी जाती है, कि हमारे जो रिजल्ट में कट ऑफ डेट गलत लिख रखी है जबकि लास्ट डेट बढ़ाई गई थी फॉर्म भरने की, तो जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने की उसे ही कट ऑफ डेट माना जाएगा। अभी पीजीटी इंग्लिश फीमेल का रिजल्ट आया है, उसमें एक लड़की का ऐसे ही केस था कि उसका जो रिजल्ट अनाउंस हुआ था फॉर्म भरने की लास्ट डेट से कुछ 2-4 दिन पहले अनाउंस हुआ था। फॉर्म भरने की लास्ट डेट एक्सटेंड हुई थी, तो जो एक्सटेंड वाली डेट थी उससे कुछ दिन पहले आया था, तो उसे अलाउ कर दिया, उसके फाइनल रिजल्ट में क्लियर हो गई है वो। ठीक है, तो जो last date of form submission रहेगी वही कट ऑफ डेट है।
उसके बाद में मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट और टेंथ एंड ट्वेल्थ, किसी किसी बच्चे की मार्कशीट और सर्टिफिकेट अलग अलग रहते हैं तो वो अलग अलग अपलोड करें, किसी के कंबाइन रहते हैं तो वो कंबाइन अपलोड करें। एफिलिएशन टेंथ और ट्वेल्थ की ज़रूरत नहीं है, अगर आपके पास है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो आप उनके सर्टिफिकेट ही अपलोड कर सकते हैं वहाँ पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है कि हमारे डॉक्यूमेंट्स में एरर है। देखो, अगर ज़्यादा डॉक्यूमेंट में एरर है तो दिक्कत भी हो सकती है, लेकिन एक आध डॉक्यूमेंट में अगर एरर है तो उसके लिए एफिडेविट बनवा लीजिए कि मेरे इस डॉक्यूमेंट में ये नाम में चेंज है या जिस किसी चीज़ में भी चेंज है उसके लिए एफिडेविट बनवा लीजिए। एक और चीज़, करेक्शन के लिए भी अप्लाई कर दीजिए। उस करेक्शन के अप्लाई करने की जो स्लिप मिलेगी आपको उसे भी आप अपलोड कर सकते हैं कि मैंने करेक्शन के लिए अप्लाई किया हुआ है। फिर कुछ डाउट आते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म में हमसे ये परसेंटेज गलत ऐड हो गई थी, हमसे सी टेट के मार्क्स गलत हो गए थे, हमने ईयर गलत भर दिया था, तो उसके लिए भी एफिडेविट बनता है कि मैंने फॉर्म में गलती से ये फिल कर दिया था, एक्चुअल ये है। एक्चुअल जो डॉक्यूमेंट है उसे अपलोड कर देना ई डोजियर में, कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद अदर स्टेट ओबीसी वाला डाउट आता है। अदर स्टेट ओबीसी जनरल में ही काउंट होंगे, जो बस दिल्ली के ओबीसी हैं और उनके पास ओबीसी का सर्टिफिकेट है कट ऑफ डेट से पहले का। कट ऑफ डेट से पहले का सर्टिफिकेट इशू होना चाहिए, वही हमारे ओबीसी में काउंट होंगे। उसके बाद एक डाउट और आता है कि जो मेरी डिग्री इशू हुई या मार्कशीट इशू हुई उसकी डेट जो है कट ऑफ डेट की बात की है, तो क्या करें। देखो, इशुएंस डेट से कोई मतलब नहीं है, आपका रिजल्ट कब अनाउंस हुआ है वो डेट मायने रखती है। कट ऑफ डेट से पहले आपका रिजल्ट आना चाहिए। इशू बेशक बाद में हो जाए मार्कशीट, कोई दिक्कत नहीं है, आपकी डिग्री बाद में इशू हो रही है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो आपका रिजल्ट है कट ऑफ डेट से पहले क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों ये कुछ कॉमन डाउट्स थे जो बच्चे पूछते रहते हैं बार बार, ये मैंने क्लियर कर दिए हैं। इसके अलावा भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके मैसेज करके मुझे बता सकते हैं, मैं अगली वीडियो में समझा दूंगा या आपको पर्सनल मैसेज करके समझा दूंगा। अगर telegram पे हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ऐसे ही नई नई वीडियो नई नई इन्फॉर्मेशन लाते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।